अगर 10 मिनट की एडवांस preparation कर ली जाए तो सिर्फ 5 मिनट में ये हेल्दी पालक का pulao सर्व करने के लिए रेडी हो सकता है। इसके लिए हमें पालक को ब्लांच करना है, मतलब पहले पालक को सिर्फ 20 सेकेंड्स के लिए बॉयल करेंगे और फिर चिल्ड वाटर में ट्रांसफर करेंगे। इससे पालक का ब्राइट कलर रिटेन रहेगा। अब पालक के साथ धनिया पत्ता, 8-10 पुदीने के पत्ते और हरी मिर्च मिलाकर एक पेस्ट का बेस बना लेंगे। इस बेस को हम फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं। अब pulao बनाने के लिए Oil में अदरक लहसुन का तड़का लगाएंगे और प्याज को ऐसे गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेंगे। अब पालक के बेस को ऐड करेंगे और साथ में मैंने Boiled corn लिया है जो कि कम्प्लीटली ऑप्शनल है। इसके बाद नमक और Chilli flakes डालकर पेस्ट को 3-4 मिनट के लिए लो फ्लेम पे भून लेंगे। पेस्ट को भुनते समय ध्यान रखेंगे कि पेस्ट को हमें थोड़ा ड्राई कर लेना है, जिससे कि जब हम pulao banaen तो उसकी कंसिस्टेंसी खिचड़ी वाली ना हो जाए। इसके बाद हम उसमें Boiled rice ऐड करेंगे और 1 मिनट तक भुनते हुए अच्छे से पका लेंगे। फिर फ्लेम ऑफ करके नींबू का रस ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो अब चाहे गेस्ट आ रहे हों या फिर lunch box पैक करना हो, 5 मिनट में बिल्कुल healthy recipe रेडी हो जाएगी।